Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे LT food and KRBL के क्वार्टर थर्ड के रिजल्ट्स के बारे में कि किस तरीके से इनके जो है रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं और आगे आपको किस तरीके का बिहेवियर जो है स्टॉक्स पे देखने को मिल सकता है। तो अगर बात करते हैं एल टी फूड की, तो एल टी फूड के हालांकि रिजल्ट ठीक ठाक हैं, year on year and quarter on quarter अगर इनकम की अगर बात करेंगे तो इनकम जो है इनकी बढ़ती हुई दिख रही है। एंड नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से भी देखेंगे तो इनकी इनकम में जो है इजाफा ही होता हुआ दिख रहा है। एंड ईयर ऑन ईयर के हिसाब से अगर प्रॉफिटेबिलिटी भी देखेंगे तो 69 सीआर के सामने प्रॉफिटेबिलिटी जो है 77 के आसपास जो है आती हुई दिख रही है। थोड़ा क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से थोड़ा सा ड्रॉप डाउन है। एंड नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से भी देखेंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी में जो है बहुत ही हल्का सा जो है इजाफा है, उतने के आसपास तो जो है प्रॉफिटेबिलिटी आती हुई दिखी है, क्योंकि पिछले साल जो है दो सौ उनतीस करोड़ के आसपास थी, अब जो है दो सौ तैंतीस करोड़ के आसपास है। तो देखेंगे तो एक सधे हुए से जो है रिजल्ट आए हैं इस कंपनी के। एंड uh, साथ ही साथ अगर बात करें कि जिस तरीके से मैनेजमेंट जो है बोल रहा है, जिस तरीके से मैनेजमेंट की जो है कमेंट्री है, basmati and other speciality rice, organic and health and convenience company ने जो है डिलीवर किया, बहुत ही अच्छा खासा जो है एक्सपेंशन भी है, ब्रांड इन्वेस्टमेंट भी जो है कंपनी कर रही है, काफ़ी अच्छी खासी जो है जोग्राफीज में, अक्रॉस जोग्राफीज एंड इन्वेस्टमेंट भी जो है कंपनी कर रही है, कुछ प्रोडक्ट पोर्टफोलियो भी जो है अपना बढ़ा रही है। एंड जो इनके डिलीवरी हब हैं यूएस एंड यूरोप, वहाँ भी जो है एक्सपेंड कर रही है अपने organic ingredients and both mainstream and ethnic channels के थ्रू। और ये सब चीज़ें अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी की तरफ भी जो है कंपनी कुछ ना कुछ सीख रही है। रेडी टू ईट फूड भी जो है मार्केट में लाने की जो है कोशिश कर रही है ये, तो कुछ चीज़ें जो है ऐसी बनाने की कोशिश भी जो है कंपनी करती हुई दिख रही है। अब फिलहाल अगर देखते हैं कुछ फंडामेंटल्स इसके, तो देखेंगे स्मॉल कैप कंपनी है, वन पॉइंट फोर फाइव की डिविडेंड यील्ड है, वन की फोर फोर फेस वैल्यू है इसकी। एंड रेवेन्यू देखेंगे तो आपको कोई ज़्यादा खास हालांकि ग्रोथ नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन तब भी देखेंगे तो ठीक ठाक ग्रोथ जबकि है इसकी। एंड प्रॉफिटेबिलिटी में भी देखेंगे तो सत्रह अठारह उन्नीस में तो कोई खास ऐसी प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ नहीं है। बीस और इक्कीस में जरूर जो है ग्रोथ आती हुई दिख रही है, दो सौ तिरानवे सी आर के आसपास का जो है प्रॉफिट किया है इसने दो हज़ार इक्कीस के अंदर। और डेप्ट को भी धीरे धीरे करके जो है कंपनी कम करती हुई जो है दिख रही है। अब यहाँ पे अगर प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो तीन क्वार्टर्स के अंदर जो प्रॉफिटेबिलिटी इसकी जो आई है, एक बार जरा इसको अगर आप देखेंगे तो करीब करीब ये जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो करीब 235 के आसपास। अगर मैं इसमें जो है आप करीब करीब 80 के आसपास की प्रॉफिटेबिलिटी और लगाएंगे तो 315 करोड़ के आसपास की जो प्रॉफिटेबिलिटी आएगी। और 2021 से मुझे लगता है वो ऊपर ही रहने वाला है, मतलब 2022 भी 2021 के आसपास का ही जो रहने वाला है। तो ठीक ठाक मतलब कंपनी जो है काम करती हुई दिख रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखेंगे तो पब्लिक एंड प्रमोटर्स के पास में ऑलमोस्ट शेयर होल्डिंग शेयर है। और यहाँ पे अगर बात करें एल टी फूड तो एक अच्छा खासा जो है इसने मार्केट पकड़ भी रखी है। दावत के नाम से जो है इनकी ब्रांड बहुत ही फेमस है, एक्सपोर्ट भी अच्छे खासे करते हैं ये एल टी फूड जो है। और यहाँ पे अगर चार्ट पैटर्न की अगर बात करेंगे तो चार्ट पैटर्न एक जगह पे जो है जाकर रुक गया है करीब सेवेंटी फाइव रुपीज के आसपास। तो अच्छा खासा जो है नीचे से अपसाइड अच्छी खासी जो है देखने को मिली, लेकिन फिलहाल के हिसाब से देखेंगे तो एक रुका हुआ स्टॉक है और 50% की रेजिस्टेंस के आसपास जो है स्टॉक जो है सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। दोबारा से फिर से डाउनफॉल जो है स्टार्ट होता हुआ दिख रहा है इसमें। अब देखते हैं ये कहाँ पे, क्योंकि कंसोलिडेशन यहीं की यहीं जो है चलता हुआ दिख रहा है। एंड साथ ही साथ अगर बात करें तो फिलहाल के हिसाब से आप के आर बी एल के अगर रिजल्ट अगर देखते हैं एल टी फूड के सामने, तो के आर बी एल का भी जो है रिजल्ट आप देखेंगे तो इनकम जो है इनकी year on year and quarter on quarter जो है बढ़ती हुई दिख रही है। नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से भी जो है इनकम इनकी जो है बढ़ती हुई आई है। प्रॉफिटेबिलिटी की और बात करें तो प्रॉफिटेबिलिटी में कहीं ना कहीं जो है ये एक एल टी फूड से थोड़ा पीछे जो है देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इनकी इनकम की अगर बात करेंगे तो क्वार्टर ईयर ऑन ईयर के हिसाब से जो है जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो घटती हुई नजर आई है। वन फोर्टी फाइव सी आर के सामने सेवेंटी थ्री सी आर जो है रह गया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी जो है प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी खासी करती हुई दिखी है। एंड नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से देखेंगे तो 420 करोड़ के सामने जो है 370 करोड़ जो है आते हुए दिख रहे हैं। करीब करीब 70 करोड़ के आसपास का जो है प्रॉफिटेबिलिटी जो है घटती हुई दिख रही है। एंड पिछले साल जो है 558 सीआर के आसपास का प्रॉफिट था, वहां तक पहुंचना अब मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है कि वहां तक जो है ये कंपनी ये स्टॉक का जो है प्रॉफिट पहुंच पाएगा या उससे ऊपर जो है इसका प्रॉफिट पहुंच पाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसने जो है के आर बी एल ने जरूर जो है निराश किया है। एनर्जी और एग्री दोनों के दोनों सेक्टर ही जो है अच्छे परफॉर्म इनके नहीं कर पा रहे हैं के आर बी एल के। एंड यहाँ पे अगर बात करते हैं तो एक स्मॉल कैप कंपनी है, 1.453 की जो है डिविडेंड यील्ड है, इसकी भी जो है फेस वैल्यू 1 की है। एंड साथ ही साथ एक बार इसका भी डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखें तो देख लेते हैं एक बार किस तरीके से जो है इसका डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड है। रेगुलर डिविडेंड जो है कंपनी हालांकि दे रही है। रेवेन्यू के हिसाब से देखेंगे तो कोई खास आपको जो है बढ़त देखने को नहीं मिलेगी, ठीक ठाक जैसी एल टी फूड में दिख रही है शानदार बढ़त। हाँ, प्रॉफिटेबिलिटी ठीक है इनकी, ठीक ठाक आ रही है, सेम सी प्रॉफिटेबिलिटी है 2020-2021 के अंदर। एंड यहाँ पे जो है इन सब चीजों को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं इससे बेहतर जो है एल टी फूड ने जो है काम करती हुई जो है वो कंपनी दिख रही है। एंड यहाँ भी देखेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका भी जो है ठीक ठाक बना हुआ है। बेसिकली सबसे बड़ी बात अभी फिलहाल मैं आपके सामने जो है कुछ रिपोर्ट्स भी अगर रखूं तो यहाँ पे देखेंगे तो India basmati rice export hit 4 year low as Iran trims buying. तो यहाँ पे थोड़ा सा ये एक्सपोर्ट जो है, एक्सपोर्ट लेवल पे देखें तो कहीं ना कहीं जो है घटन एक गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन अब श्रीलंका की तरफ से जो है गुड न्यूज आ रही है, चूंकि वो इंपोर्ट करेगी करीब तीन लाख टन जो है राइस इंडिया से, तो देखेंगे कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट लेवल बहुत ही बड़ा है इन, इन जो है राइस सेक्टर के अंदर। लेकिन कंपनी कहीं ना कहीं ये राइस बेच के आप पांच किलो दस किलो के कट्टे बेच के जो है मुझे नहीं लगता आगे जो है आप अपने मार्जिन को, अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को जो है बढ़ा पाएंगे, क्योंकि अब बहुत उतर आए इस फील्ड के अंदर। अगर बात करें तो फिलहाल के हिसाब से अगर फॉर्च्यून भी जो है किचन किंग है, फॉर्च्यून है, केआरबी के नाम से भी जो है राइस आता है, बहुत और अनब्रांडेड भी हैं तो जो अपना जो है राइस बेच रहे हैं। तो आप जस्ट ओनली राइस बेच के आप सोचें कि आप जो है बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा कर लेंगे, फिलहाल के हिसाब से तो ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। इन्हें कुछ ना कुछ जो है एक अलग प्रोडक्ट भी लेके आने पड़ेंगे मार्केट में, जो डिफरेंशिएशन जो है, जो डिफरेंशिएटर का काम करेंगे। तो डिफरेंस बहुत जरूरी है मार्केट के अंदर। पहले की बातें बहुत थी, हाँ इन्होंने कंपनियों ने जो है बहुत अच्छा खासा जो है काम करके दिखाया है, बहुत अच्छे खासे जो है इन्होंने रिटर्न भी दिए हैं। लेकिन आप देख सकते हैं आप दो हज़ार सत्रह के बाद से इन कंपनियों की जो है हालत बिगड़ती हुई नजर आई है। तो जस्ट ओनली आप राइस बेच के आप सोचें कि बहुत बड़ा आप जो है एम्पायर खड़ा करेंगे, ऐसा फिलहाल अब मुझे नहीं होता हुआ दिख रहा है। फिलहाल के हिसाब से जिस तरीके से चार्ट पैटर्न बना रहे हैं, जिस तरीके से इनकी अर्निंग्स आ रही हैं, हालांकि अर्निंग्स बढ़ रही हैं, लेकिन आप इतने बड़े पैमाने पे जो है अर्निंग्स अब इनकी बढ़ती हुई नहीं दिख पा रही है, ना प्रॉफिटेबिलिटी इतनी जो है आ पा रही है, क्योंकि अब फॉर्च्यून ने भी उतार दिया, वो भी एक अच्छी खासी ब्रांड है। अभी देखेंगे आने वाले टाइम में टाटा कहीं ना ऐसा करके जो है राइस उतारती हुई दिखे, आ गया आईटीसी है, टाटा है, तो बहुत बड़े-बड़े जो है ब्रांड है मार्केट के अंदर और अनब्रांडेड भी है। तो यहाँ पे क्या है कि कुछ न्यू प्रोडक्ट, कुछ न्यू जो है इनोवेशन, कुछ इन्हें जो है मार्केट में उतारने पड़ेंगे, जिससे कि जो है ये अपना एक अलग जो है डिफरेंस जो है कर पाएंगे। तो डिफरेंशिएटर थीम जो है इनको चाहिए, कुछ यूनिक प्रोडक्ट्स जो है इनको अब आने मार्केट में लेके आने चाहिए, जब कहीं जाके जो है इन कंपनीज के अंदर जो है एक बढ़त देखने को आपको मिलेगी। फिलहाल देखेंगे ये स्टॉक जो है अभी भी अपने बियरिश रेंज के अंदर ही है, तीन सौ सोलह रुपए के नीचे जो है स्टॉक अभी भी काम कर रहा है, ये अभी भी अपने बियरिश रेंज में जो है काम कर रहा है। फिर से देखेंगे तो डाउनफॉल इसमें जो है स्टार्ट होती हुई दिख रही है। एक बार मैं आपके सामने जो है एलटी फूड का भी रख दूं किस तरीके से इसका जो है चार्ट पैटर्न है। तो एलटी फूड का एक बार चार्ट पैटर्न अगर आप देखेंगे तो ये भी जो है मैं आपके सामने रख दूं कि इसका चार्ट पैटर्न किस तरीके से जो है बना हुआ है। हालांकि केआरबीएल का चार्ट पैटर्न कुछ खास जो है देखने को नहीं मिल रहा है। एलटी फूड का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ये स्टॉक जो है फिफ्टी परसेंट के रेजिस्टेंस के आसपास जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है उसके ऊपर। तो कहीं ना कहीं एलटी फूड का चार्ट पैटर्न केआरबीएल के चार्ट पैटर्न से एक ठीक लग रहा है, एक सही लग रहा है, लेकिन गिरावट इसमें भी है, गिरावट के दौर इसमें भी है। ये भी मतलब कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है, है मतलब मेरे हिसाब से अगर किसी को अगर पैसा लगाना भी चाहिए तो केआरबीएल की जगह एलटी फूड में लगाए तो ठीक है, क्योंकि ये कंपनी कहीं ना कहीं जो है रेडी टू ईट फूड या रेडी टू ईट प्रोडक्ट के अंदर भी जो है आ रही है, कर रही है उस तरीके के काम, कोई नई चीजें जो है मार्केट में लेके आने की कोशिश कर रही है।
तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो अगर आप थोड़ा लॉन्ग के अगर हिसाब से सोचें तो एल टी फूड ठीक रहेगा बाई अगर करना है तो, और अगर सेल अगर करना है तो के आर बी एल को जो है आप सेल कर सकते हैं। और ब्रांड हालांकि दोनों ही अच्छी हैं, लेकिन अब देखते हैं आगे किस तरीके से जो है ये अपनी ब्रांड वैल्यू को जो है डिफ्रेंशिएट करते हुए जो है नजर आएंगे, किस तरीके से जो है मार्केट में जो ये चावल की जो मार्केट है उससे जो है अपने आप को जो है ऊपर रख के जो है सोचने की ये कोशिश करेंगे, वो सबसे बड़ा इनके लिए जो है एक ट्रिगर पॉइंट होगा। अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ये स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you.